नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृष्ण, आप देख रहे हैं medical guruji यूट्यूब चैनल को। आज हम बात करेंगे orofer xt syrup के बारे में। ये सिरप उन लोगों के लिए है जिन्हें दुर्बलता, कमजोरी रहती हो, आयरन की कमी रहती हो, फॉलिक एसिड की कमी रहती हो, विटामिन बी नाइन की कमी रहती हो, थकान रहती हो, सांस लेने में परेशानी रहती हो, सिर दर्द रहता हो, चिड़चिड़ापन रहता हो, एकाग्रता में कठिनाई रहती हुई, एनीमिया की जिनको शिकायत रहती है, फिर जो माता बहनें हमारी प्रेग्नेंट है, गर्भावस्था के दौरान पोषण की कमी रहती हो, सप्लीमेंट के तौर पर, और विटामिन बी नाइन यानी फॉलिक एसिड की जिन लोगों में कमी रहती है, सही तरह से ऑपरेशन के बाद स्तनपान कराने के लिए पोषक तत्वों की स्थिति सही नहीं है, कमजोरी है, तो ये वीडियो उन लोगों के लिए। वीडियो को अंत देखना ना भूलें ताकि आप इस orofer xt plus syrup के बारे में अधिक से अधिक जानकारी ले पाएँ और इसका अधिक से अधिक लाभ उठा पाए। जो भी हमारे चैनल medical guruji पर नए सब्सक्राइबर्स आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाली सभी मेडिकेशन वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। सबसे पहले बात करते हैं इस कंपनी के बारे में, orofer xt को किस कंपनी ने बनाया है। orofer xt को क्योर फार्मास्यूटिकल कंपनी ने बनाया है। अब बात करते हैं कंपनी ने इसके अंदर किसी डाली हुई है और किन सॉल्टों से मिलकर बनी होती है। कंपनी ने इसके अंदर फॉलिक एसिड पाँच सौ एम जी मिलाया हुआ है, जिसे हम विटामिन बी नाइन के नाम से जानते हैं। साइनोकोबालामिन मिलाया हुआ है पाँच सौ एम जी और हमारा आयरन एलिमेंट इसके अंदर मिला होता है तीस एम जी। अब बात करते हैं विटामिन बी नाइन क्या काम करता है। विटामिन बी नाइन हमारा फॉलिक एसिड से हम कहते हैं, ये आवश्यक विटामिनों से एक होता है जो कि डीएनए और अमीनो एसिड संश्लेषण में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये हमारी जो कोशिका सेल्स होते हैं उनके विभाजन, डिवीजन और रक्त कोशिकाओं को विकास करने के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। बढ़ते बच्चे के दिमाग और रीढ़ की हड्डी के विकास के लिए आवश्यक है। गर्भावस्था के दौरान इसकी कमी से जन्म दोष हो सकता है। आयरन एक महत्वपूर्ण खनिज है जो हमारे शरीर की आवश्यकता को पूरा करता है। हीमोग्लोबिन हमारे लाल रक्त कोशिकाओं में मौजूद होता है। ये, ये हमारा एच बी फेफड़ों में ऑक्सीजन को पूरे शरीर में पहुंचाता है। ये हमारे मायोग्लोबिन का भी हिस्सा है जो मांसपेशियों तक ऑक्सीजन पहुंचाता है। ये प्रतिरक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, कुछ हार्मोन का निर्माण करता है, शरीर के तापमान को नियंत्रण करने का काम करता है। एक तरह के सप्लीमेंट का भी कार्य करता है। साइनोकोबालामिन आप सब जानते हैं हमारा बहुत ही ज़्यादा उपयोगी रहता है उन लोगों के लिए जिनमें आपकी आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया रहता हो, उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा है हमारा होता है। और आगे जानते हैं इसकी डोज के बारे में, इसकी डोज क्या होगी। पहले हम साइनोकोबालामिन के बारे में बात कर ले। साइनोकोबालामिन हमारा विटामिन बी ट्वेल्व के नाम से जाना जाता है, जो कि हमारे रक्त निर्माण सेल्स हमारी उनको बढ़ाने का काम करता है, विकास को बढ़ाने का काम करता है। यह पेट और आंतों की सर्जरी में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है जब ये दिया जाता है एज ए डाइटरी सप्लीमेंट। इसका उपयोग vitamin B twelve, anaemia, haemorrhage आदि की कमी के इलाज में किया जाता है। विटामिन बी ट्वेल्व लेने से बहुत अच्छे फ़ायदे होते हैं। ये एनीमिया से बचाता है, ये मूड को बेहतर बनाए रखता है, डिप्रेशन के लक्षण को कम करता है, ये हमारे मस्कुलर डिजनरेशन के जोखिम को कम करता है, ऊर्जा के स्तर को बढ़ाता है, हृदय के स्वास्थ्य को बढ़ाता है, ऑस्टियोपोरोसिस को रोकता है और हड्डियों को स्वस्थ रखने में मदद करता है। अब बात करते हैं इसकी डोज के बारे में, इसे किस प्रकार से ले सकते हैं। इसकी डोज डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करते हैं कि किस प्रकार से। जिन लोगों को एनीमिया की कमी रहती है, कम कमी रहती है, उन्हें दिन में एक बार प्रिस्क्राइब की जाती है खाना खाने के बाद ओडी डोज। और कुछ कुछ लोगों को जिनमें ज़्यादा दिक्कत रहती है उन्हें सुबह शाम प्रिस्क्राइब की जाती है, यानी बीडी डोज दी जाती है। और जिन लोगों को घनी ज़्यादा दिक्कत रहती है उन्हें तीन बार प्रिस्क्राइब की जाती है, दो दो चम्मच खाना खाने के बाद, यानी टी डी एस डोज ये दी जाती है। एम आर पी के बारे में बात की जाए तो उसमें दो सौ अट्ठासी रुपये की मार्केट में देखने को मिलेगी। आप इसे इजीली किसी भी मेडिकल शॉप, रिटेल शॉप और ऑनलाइन भी इजीली मंगा सकते हैं। ये दो सौ एम एल की अवेलेबल है। एक्सपायरी के बारे में बात की जाए तो उसमें दो साल की एक्सपायरी देखने को मिलती है। अगर इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात की जाए, अगर आपको इन तीनों सॉल्टों में किसी प्रकार की एलर्जी है तो तुरंत पर डॉक्टर से कंसल्ट करें। बिना डॉक्टर के परमिशन के कोई मेडिसिन खुद से ना लें। हमारा चैनल किसी प्रकार से सेल्फ मेडिकेशन यानी खुद से दवाई लेने की सलाह बिल्कुल नहीं देता है। सिर्फ आपकी नॉलेज पर्पज के लिए वीडियो बनाई जाती है। आप देख सकते हैं आयरन टॉनिक है और orofer xt, इसमें ऑरेंज फ्लेवर होता है। इस तरह का आपको ढक्कन देखने को मिलेगा। इस पर हिसाब से आप ले सकते हैं कि डॉक्टर बहुत बार पाँच एम एल, दस एम एल, पंद्रह एम एल तक प्रिस्क्राइब करते हैं। जो चम्मच में मैंने आपको बताया था, चम्मच से भी देते हैं और बहुत बार ये ढक्कन जो इसके ऊपर है इससे भी प्रिस्क्राइब किया जाता है। इस पर मेजरिंग रहती है पाँच एम एल, ढाई एम एल की, ढाई एम एल से चालू होते हैं, ढाई, पाँच, दस और पंद्रह तक का ही होता है। आप देख सकते हैं इसमें मई तेईस से लेकर अप्रैल पच्चीस, दो साल की एक्सपायरी देखने को मिलती है। दो सौ अट्ठासी रुपये की मार्केट में देखने को मिलेगी। आप इजीली इसे अमेजोन, फ्लिपकार्ट से भी मंगा सकते हैं डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन के साथ। ये आयरन टॉनिक बहुत ही अच्छा है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। साथ साथ में बताएं वीडियो का कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगा। आप देख सकते हैं इसमें स्टोरेज है पच्चीस डिग्री से कम टेम्परेचर पर इसे हमें स्टोर करके रखना होता है। आ, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। साथ साथ हम बताएं वीडियो कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगा। अगर आप इस वीडियो के बारे में कुछ और अधिक जानना चाहते हैं इस सिरप के बारे में तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना हमें ना भूलें, हम आपको तुरंत रिप्लाई करेंगे। तो देखते रहिए हमारे चैनल medical guruji को, हम इस तरह की एजुकेशनल वीडियो आपके लिए लेके आते रहते हैं। आपका धन्यवाद।